मैं रावल जी यही पूछना चाहिए थी कि JPC की मांग पर क्या विपक्ष के तमाम पार्टियों से भी आपकी बात हुई है इस पर आप कोशिश करेंगे आने वाले सत्र में JPC JPC is important JPC होनी चाहिए मगर अब सवाल ये है कि अदानी जी जेल के बाहर क्यों है अगर कोई भी क्राइम करता है तो नरेंद्र मोधी का कहना है वो उसको अंदर कर देते हैं और ये जो व्यक्ति हैं जिनको American Agency ने कहा है कि इन्होंने क्राइम किया है और American Agency ने कहा है कि इन्होंने हिंदुस्तान में क्राइम किया है ब्राइब्स दी हैं, पावर को महंगा बेचा है, यह सब वहाँ बोला जा रहा है, और प्रधान मंत्री यहाँ कुछ नहीं कर रहे हैं, और मैं आपको बताता हूँ कुछ नहीं कर सकते, अगर वो करना भी चाहें, वो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो अधानी जी के कंट्रोल मे हैं ये मेरा मेंन मेसेज देश तो ये है जे पी सी है अधानी जी के अरेस्ट है मगर मैं जंता को कहना चाहता हूँ आप नोट कीजिए स्कैम किया है दो हजार करोर रुपे का मगर मैं आपको गैरंटी दे के कह रहा हूं ये व्यक्ति ना अरेस्ट होगा ना इस पर इंवेस्टिगेशन होगा क्योंकि प्रधान मंत्री इसके साथ जुड़े हुए है